हांजी तो हमने लास्ट वीडियो के अंदर सर्कीट को कनेक्ट करना सीख लिया था इस मीटर बीज के सर्कीट को चेक करना भी सीख लिया था कि यह सही connected है के नहीं अब इस वीडियो में हमें reading लेना सीखन है तो अगर इसके फॉरूम्ले को आप द्यान से देखो तो आपको साहब पता है कि unknown resistance का formula होता है 100 minus L divided by L into R अब R की value तो आपको पता ही है क्योंकि resistance box से आप ही तो resistance निकाल ले हो 1 ohm, 2 ohm, 3 ohm, जितना भी निकालोगी वो R की value होगी अगर आपको L की पता लग जाए value तो S की value भी फिर पता लग जाएगी तो हमें अब practical की help से L की value यानि की balancing length on meter bridge find करनी है वो कैसे find करेंगे इसके लिए मैं आपको 2-3 reading रेके दिखाता हूँ देखो हमें क्या करना होगा resistance box से कोई भी resistance निकालना होगा जैसे first reading के अंदर suppose मैंने 1 ohm निकाल लिया second reading के अंदर 2 ohm निकाल लूँगा 3 ohm निकाल लूँगा या फिर आप 2 ohm फिर 4 ohm फिर 6 ohm कैसे भी निकाल सकते हो suppose मैंने first reading के लिए 1 ohm resistance बाहर निकाल लिया इसके बाद क्या करूँगा मैं balancing length चेक करूँगा balancing length कैसे चेक करेंगे इस जोकी को रब करना है meter bridge की wire की उपर और galvanometer के deflection को देखना है हमने देखना है कि किस जगा पे deflection zero आ रहा है किस जगा पे deflection zero आ रहा है तो देखो जैसे मैंने यहाँ पे उदर से लगना है ठीक है किनारे से लगना है मैं देख रहा हूँ कि deflection गल्वाइनोमेटर के अंदर एक मिनिट रुको देखो deflection आ रहे है ठीक है deflection आ रहे है यहाँ पे भी आ रहे है यहाँ पे भी है यहाँ पे भी है ठीक है दीरे दीरे बिल्कुल हलकाल का रब करना है ज्यादा जोर से रबने करना तो कि इससे wire की thickness change हो होने से इसका potential gradient change हो जाता है जो कि theory में आपने इच्छी तरह से पढ़ा हुए इसका principle dependence पर करता है आ रहे है आ रहे है आ रहे है देखो यह देखो आ रहे है बिल्कुल 90 डिगरी पर देखना है आ रहे है अभी तक zero पर हम achieve नहीं कर पाए है बिल्कुल पास पहुंच गए है यह देखो एक मिनेट दिख रहा है कि नहीं आपको यह देखो zero deflection आ गया यह देखो कहाँ पर zero deflection मिला यह है 66.5 पे तो यह मेरी एल की reading होगी तो मैं इसको लिख दूँगा 66.5 66.5 cm के अंदर है यह ठीक है मैं repeat कर रहा हूँ यहां से मैंने एक resistance निकाला बाहर और balancing length निकाली balancing length कैसे निकाली मैं जोकी को wire के उपर रब करता आ रहा हूं galvanometric deflection आ रहा है लेकिन एक point ऐसा आएगा जहाँ पे deflection zero हो जाएगा जहाँ पे deflection zero हो जाएगा वाँ पे जोकी को रख देना है और first terminal से length measure कर लेनी है कितनी आई है तो यह हमारा हो गया L निकाला इसी तरह से मैं क्या करूंगा फिर जैसे वन निकाला था अब यह वन नोम तो अंदर है टूम निकाल लिया फिर से balancing length निकाल लूगा फिर यह भी निकाल लूँगा और वन एंटू अब दोनो बाहर है तो total 3 ohm बाहर है तो 3 ohm के लिए reading हो जेगी L की value वैसे ही find कर लूँगा ठीक है L की मेरे पास ऐसे करके 4 ohm के लिए निकाल लूँगा चार readings आजाएंगी L की भी 4 values आजाएंगी इसके corresponding S की भी मेरे पास 4 values आजाएंगी जैसे मैं यहाँ पे रखूं 100-66.5 divided by 66.5 into R, R मैंने कितना निकाला था? 1 ohm, S की मेरे पास एक value आजाएंगी वैसे ही इसके corresponding एक ओर आजाएंगी इसके corresponding एक ओर आजाएंगी इसके corresponding एक ओर आजाएंगी इन सब का फिरम क्या ले लेंगे? average ले लेंगे जो average आएगा वो ही हमारा क्या होगा? इस wire का resistance तो इस तरह हैंसे ह मीटर बिज का practical करते हैं, I hope आपको समझ आ गया होगा, all the very best, thank you so much.